हेलो फ्रेंड्स, मैं रानी, मेरे khushi recipe चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ जिसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में यह रेसिपी बहुत ही टेस्टी लगेगी। फ्रेंड्स, यदि यह रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि आने वाली नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए हम पैन में दो चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल को हल्का सा गर्म होने देंगे। अब इसमें हम एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। इन मसालों को हम हल्का सा सेक लेंगे ताकि इनका कच्चापन दूर हो जाए। अब इसमें हम आधा चम्मच अजवाइन डालेंगे। अजवाइन को हम इस तरह से क्रश करके डालेंगे। आधा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच अमचूर पाउडर डालेंगे। यदि आपके पास अमचूर पाउडर नहीं है तो इसकी जगह पे आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं। अब हम इन्हें मिक्स कर देंगे। मसाले सिक चुके हैं। अब इसमें हम एक कटोरी पानी डालेंगे। अब इस पानी में हम अच्छे से उबाल आने देंगे। इसके लिए हम गैस की फ्लेम को तेज कर देंगे। देखिए, पानी में उबाल आ गया है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके चावल का आटा डालेंगे। यदि आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप चावल को बारीक पीस कर भी उसका आटा रेडी कर सकते हैं। मैंने एक कटोरी चावल का आटा लिया है और एक कटोरी ही पानी लिया है। यदि हमें पानी की ज़रूरत होगी तो ही हम पानी डालेंगे, वरना हम पानी नहीं डालेंगे। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे पूरी तरह से मिला लेंगे। देखिए, मैंने अभी इसे इस तरह से मिलाया है। अब इसे हम दो से तीन मिनट तक ढक देंगे। दो से तीन मिनट हो गए हैं। अब हम इस मिश्रण को एक बाउल में निकाल लेंगे। देखिए, पूरे मिश्रण को मैंने इस बाउल में निकाल लिया है, लेकिन इसे अभी हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। अभी ये ज़्यादा गर्म है। याद रहे, ये ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए। मिश्रण हल्का सा ठंडा हो गया है। अब इसे हम आटे की तरह गूंद लेंगे। खाने में यह नाश्ता बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे आप एक बार ज़रूर बनाकर देखें। बच्चों को तो यह रेसिपी बहुत पसंद आएगी। देखिए, इस तरह से मैंने इसका डो रेडी कर लिया है। अब हम थोड़ा सा आटा लेकर इस तरह से इसकी एक लंबी स्टिक बना लेंगे।
देखिए इस तरह से मैंने इतनी लंबी स्टिक बना ली है। अब इसे हम बीच में से कट लगाएंगे और इसे रिंग की तरह बना लेंगे। इन दोनों जॉइंट को हम अच्छे से चिपका देंगे ताकि ये खुले नहीं। देखिए इस तरह से मैंने रिंग बना ली है। इस तरह से मैंने सारी रिंग्स को रेडी कर लिया है। मैंने यहाँ पर पहले से ही कढ़ाई में तेल गर्म होने रख दिया था। तेल गर्म हो गया है। अब हम रिंग्स को कढ़ाई में डाल देंगे और धीमी आंच पर तलेंगे। इन्हें हमें धीमी आंच पर ही तलना है। तेज आंच पर रिंग ऊपर से तल जाएगी और अंदर से कच्ची ही रह जाएगी, इसलिए हम इन्हें धीमी आंच पर ही तलेंगे। इन्हें हम पलटाकर गोल्डन ब्राउन होने तक तल लेंगे। देखिए रिंग्स तल चुकी है। अब इन्हें हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरह से सारे रिंग्स को तल लेंगे। देखिए इस तरह से मैंने सारी रिंग्स तैयार कर ली है। इस पर आप चाट मसाला डालकर भी सर्व कर सकते हैं। फ्रेंड्स, यदि यह रेसिपी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि आने वाली नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you friends.